आम और पर माना जाता है कि तनाव एक घंभीर मानसिक बिमारी है और इससे बचाव के लिए लोग कई तरह के उपायर भी करते रहते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं तनाव फाय देमंद भी होता है जान ये कैसे प्रतिरोधक्षमता बढ़ाता है तनाव जब आप किसी बात को लेकर थोड़े समय तक तनाव में होते हैं तब आपका शरीर अपेक्षाक्रित अधिक सक्रिये हो राता है तनाव की स्थिती में शरीर तेजी से प्रतिक्रिया करता है जिसे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है इस थिती में शरीर से कॉटिको स्टियरोईड हार्मोन निकलने में आसानी होती है इनकी मदद से शरीर अपन संग्रक्षित तूर्जा का इस्तिमाल कर संक्रमन से तेजी से लड़ता है लेकिन अगर तनाव की स्थिती बहुत देर तक बनी रहती है तो शरीर का उर्जा स्तर घट सकता है तेज होती है यद दाश्ट तो क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि किसी तनाव पूर्ण स्थिती में आपका मस्तिष्क तेजी से काम करता हो अगर ऐसा है तो इसकी वज़े थोड़े समय तक आपको होने वाला तनाव भी हो सकता है तनाव के दोरान मस्तिष्क के प्री फ्रेंटल कॉर्टेक्स हिस्से में हार्मोन प्रसारित होता है जिससे मस्तिष्क तेजी से निर्ण लेता है हाला की विशेशग्य यह भी मानते हैं कि लंबे समय तक तनाव पून स्थिती से इल्डाइमर का खत्रा भी बढ़ जाता है सरजरी की रिक्वरी जल्द कई शोधों में यह माना गया है कि यदि सरजरी के पहले रोगी को उसका थोड़ा सा तनाव हो तो उससे उसे रिक्वरी में आसानी होती है इस थिती में शरीर की प्रतिक्रे आत्मक कोशिकाएं सक्रिये हो जाती हैं और त्वचा की रिक्वरी तेज होती है जर्नल अफ बून अंज्वाइंट सर्जरी पत्रिका में प्रकाशित इस शोध के नतीजे 57 रोग्यों की ब्लड सेंपल के अधियन पर आधारित हैं आपको बनाता है मिलनसार थोड़ा तनाव आपको मिलनसार बनाता है ऐसे कई शोध हैं जिन में माना गया है कि तनाव की स्थिती शरीर में ऑक्सिटॉक्सिन वहार मून कस्तर बढ़ जाता है कनाव की स्थिती में यह समाजिक होने वद दूसरों से मिलने जुलने के लिए प्रेरित करता है